Hello everyone, welcome back to English Rank channel. अक्सर हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में कुछ इस तरह के हिंदी वाक्यों को बोलते हैं, जैसे उस आदमी के कपड़ों से तंबाकू की गंध आती है, उसके हाथों से लहसुन की गंध आ रही थी, उसमें से शराब की बदबू आ रही थी और उसके कपड़ों से पसीने की गंध आती है। इस तरह के हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में कैसे बोला जाए समझते हैं। किसी चीज़ या वस्तु में से दुर्गंध आना, बदबू आना या गंध आना, इसी बात को इंग्लिश में बोलने के लिए यूज़ करेंगे रीक ऑफ। रीक ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है। सेंटेंस स्ट्रक्चर को समझते हैं। आप सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे सब्जेक्ट से। इसके बाद आपको सेंटेंस में अगर हेल्पिंग वर्ब दिया गया है तो आप सब्जेक्ट और सेंटेंस जिस टेंस में है उसके अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे। इसके बाद आपको फ्रेजल वर्ब यूज़ करना है रीक ऑफ। रीक ऑफ में रीक एक वर्ब है, सो आपका सेंटेंस जिस टेंस में है उसके अकॉर्डिंग रीक वर्ब की फॉर्म को चेंज कर दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल रीक्स, रीकिंग और रीक्ड। इसके बाद आप यूज़ करेंगे ऑब्जेक्ट पार्ट। ऑब्जेक्ट पार्ट में आपने उस चीज़ को मेंशन करना है जिसमें से बदबू या गंध, दुर्गंध आ रही है। एक हिंदी के एग्जाम्पल के हेल्प से समझते हैं कि आप इंग्लिश में इस तरह के हिंदी वाक्यों को कैसे ट्रांसलेट किया जाता है। उसके हाथों से लहसुन की गंध आ रही थी। तो पहले बोलेंगे सब्जेक्ट हर हैंड्स, इसके बाद आप यूज़ करेंगे हेल्पिंग वर्ब वर। गंध आ रही थी, इसके लिए आप यूज़ करेंगे रीकिंग ऑफ। किस में से गंध आ रही है? लहसुन मतलब गार्लिक। तो so now complete sentence is her hands were reeking of garlic. उसके हाथों से लहसुन की गंध आ रही थी। Now let's see more examples. उस आदमी के कपड़ों से तंबाकू की गंध आती है। That man's cloth reek of tobacco. That man's clothes reek of tobacco. उसमें से शराब की बदबू आ रही थी। He was reeking of alcohol. He was reeking of alcohol. उसके कपड़ों से पसीने की गंध आती है। His clothes reek of sweat. His clothes reek of sweat. Now friends, here is one practice sentence for you all. Kitchen मछली की गंध से भर गई थी। आप इस सेंटेंस को इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, आप अपने आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। Keep learning and thanks for watching.